हेलो एवरीबॉडी, मैं धर्मेंद्र कुमार आपके अपने चैनल GK DKHO BY DK में आप सभी का स्वागत है। यूडाइस प्लस पोर्टल में नए अपडेट आ गए हैं, शायद कुछ हमारे टीचर्स को पता लग गए होंगे, फिर भी मैं इस पर एक वीडियो लेकर आपके सामने आया हूं। जिन बच्चों का नेशनल कोड नहीं बना था, यानी जो बच्चे 2022-23 में किसी भी स्कूल के यूडाइस में एनरोल नहीं थे, तो उनका नेशनल कोड नहीं बना है और वे बच्चे अब 2023-24 में किसी ना किसी स्कूल में प्रवेश ले चुके हैं, तो उनको भी यूडाइस प्लस में ऐड किया जा रहा है। अब ब्लॉक लेवल पर स्टूडेंट को ऐड करने का ऑप्शन आ गया है कक्षा 2 से 12 तक, क्योंकि ऐड करने का ऑप्शन पहले केवल कक्षा 1 में ही था। कक्षा 1 में ही बच्चे को ऐड कर सकते थे, अन्यथा हम अन्य क्लास में बच्चे को इंपोर्ट करते थे, क्योंकि इंपोर्ट हम उसी बच्चे को कर सकते हैं जिसका नेशनल कोड बना हुआ है, यानी स्टूडेंट पैन नंबर बना हुआ है। और जो स्टूडेंट पिछले वर्ष किसी भी स्कूल में एनरोल नहीं थे तो उनका नेशनल कोड यानी कि स्टूडेंट पैन नंबर नहीं बना था, तो अब उन बच्चों को ब्लॉक लेवल पर ऐड किया जा रहा है। आप फॉर्म भरकर ब्लॉक पर जमा कर सकते हैं सीआरसी महोदय के माध्यम के द्वारा, या फिर स्वयं भी बीआरसी पर जाकर उन फॉर्म्स को जमा कर सकते हैं। दूसरा अपडेट यह है कि जब पिछले वर्ष आपने बच्चे को ऐड किया तो आपसे कुछ गलतियां हो गई, जैसे स्टूडेंट नेम उसकी स्पेलिंग में गलती हो गई, डेट ऑफ बर्थ यानी डीओबी उसमें भी आपसे गलती हो गई, या फिर जेंडर बच्चे का मेल से फीमेल या फीमेल से मेल हो गया, ये भी आपसे गलती हो गई थी, तो आप उन गलतियों को भी अब सुधार सकते हो। उसका भी एक निश्चित फॉर्म भरकर आप बीआरसी पर जमा कर सकते हैं सीआरसी महोदय के माध्यम के द्वारा, या फिर स्वयं भी आप बीआरसी पर जाकर उस फॉर्म को जमा कर सकते हैं। आप अपने स्टूडेंट नेम की स्पेलिंग, डीओबी और जेंडर ये सब भी करेक्शन करवा सकते हैं। डाइस पोर्टल पर ब्लॉक लेवल पर आ गया है अपडेट कि आप किसी भी बच्चे की माता-पिता के नाम की स्पेलिंग, स्टूडेंट के नाम की स्पेलिंग, उसकी डेट ऑफ बर्थ और उसका जेंडर भी आप, अगर आपसे गलती हो गया था पिछले वर्ष, तो अब आप उसको ब्लॉक लेवल पर करेक्शन कराकर सही करा सकते हैं।
ये दो अपडेट आपके लिए आए थे यूडाइस प्लस पोर्टल पर। अब जब हम बच्चे को किसी भी कक्षा में ऐड करवा देते हैं ब्लॉक लेवल पर, मेरे स्कूल में दो बच्चे ऐसे थे जो किसी भी स्कूल में एनरोल नहीं थे, यानी वो पिछले वर्ष किसी भी स्कूल में, किसी भी स्कूल के यूडाइस में पंजीकृत नहीं थे, तो उनका नेशनल कोड नहीं बना था। मैंने उनका फॉर्म भर के सीआरसी महोदय को दिया। जीपी ईपी आपको उनका अपने आप स्वयं पूरा करना पड़ेगा, क्योंकि डाटा आपके पास है, उनके पास नहीं है। तो चलिए मैं दिखाता हूँ आपको कि बच्चे को ऐड करने के बाद हमें क्या-क्या करना होता है। यहाँ मैंने आईडी, पासवर्ड और कैप्चा फिलिंग कर यहाँ लॉगिन कर देते हैं। यहाँ लॉगिन करने के बाद कुछ इस प्रकार से आपके सामने यहाँ क्लिक करेंगे और इसको क्लोज करेंगे और फ़ोन कर लेते हैं डेस्कटॉप साइट पर। ठीक है, अब देखिए यहाँ जो है मैं आपको दिखा रहा हूँ कि ऐड करने का ऑप्शन ब्लॉक लेवल पर, और फिर भी आपको दिखाने जा रहा हूँ कि हमारे सिक्स के बच्चे, हमने दो बच्चों को ऐड कराया था। देखिए कैसे ऐड होते हैं, कैसे ऐड किए हुए होते हैं। यहाँ क्लिक करेंगे और देखिए जिस बच्चे को हमने ऐड कराया था ये वो बच्चा है छठी में। ठीक है, अब देखिए सब बच्चों के सामने उनका नेशनल कोड लिखा, परमानेंट एजुकेशन नंबर लिखा हुआ है, पर इसका नहीं लिखा हुआ है, एन ए लिखा, नॉट एप्लीकेबल यानी नहीं। इसका कम से कम अगर मैं गलती नहीं करता इसका नेशनल कोड बनेगा कम से कम सात आठ महीने बाद। ठीक है, तो ये बच्चा ऐड कर दिया गया है ब्लॉक लेवल पर। आप भी अपने बच्चे को ऐड करा सकते हैं जो पिछले वर्ष किसी भी स्कूल में एनरोल नहीं थे, उनका नेशनल कोड नहीं बना था, अब उन बच्चों को ऐड किया जा रहा है। ठीक है, तो देखिए जिस बच्चे को ऐड किया था उसी के सामने जो है ये रेड वाला डिब्बा बना होता है, यानी आप बच्चे को डिलीट भी कर सकते हैं। फिलहाल कक्षा एक के बच्चे को हम ऐड कर रहे थे तो का ऑप्शन कक्षा एक के सामने आता था, लेकिन अब देखिए दो बच्चों को मैंने ऐड कराया, उनके सामने लाल वाला बॉक्स का डिब्बा बना हुआ है, यानी आप बच्चे को डिलीट भी कर सकते हैं अगर गलती से ऐड हो गया है तो। ऐसे एक बच्चा हमारा और था, ये देख ले यहाँ, इसको भी हमने ऐड, ये हमने ऐड कराए हैं दो बच्चे, और इन दो बच्चों के सामने देख रहे हैं आप लाल वाला बॉक्स बना हुआ है, डिब्बा बना हुआ है, यानी अभी अभी ऐड होकर आए हैं। अब आप इनके सामने देख लीजिए कि इनका नेशनल कोड नहीं है। देखो यहाँ permanent education number N A, permanent education number N A, इनका नेशनल कोड लगभग पाँच छः महीने बाद जनरेट होगा और ये भी नेशनल कोड वाले बन जाएंगे, यानी इनका भी स्टूडेंट पैन नंबर बन जाएगा। आप भी अपने स्कूल में जो बच्चे ऐड नहीं हो पा रहे थे, उन बच्चों का नेशनल कोड नहीं बना था, वो बच्चे किसी भी स्कूल में पंजीकृत नहीं थे 2022-23 में, तो आप उनको ऐड करा सकते हो ब्लॉक लेवल पर। एक निश्चित फार्म है, इस फार्म को आप भर करके ब्लॉक पर जमा कर दीजिए। और जिस बच्चे की डेट ऑफ बर्थ, स्टूडेंट नाम की स्पेलिंग या फिर जेंडर या माता-पिता के नाम की स्पेलिंग गलत हो गई थी, आप उनको भी करेक्शन कराकर सही करा सकते हैं। उसका भी एक निश्चित फार्म है, उसको आप भर करके ब्लॉक पर जमा कर सकते हैं, ताकि आपका स्टूडेंट डाटा यानी यू डाइस प्लस पोर्टल अच्छी प्रकार से कंप्लीट हो जाए। ठीक है, तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद। जय हिंद।